Johar Hazaribagh, मैं फैज़ अनवर, आप देख रहे हैं जोहार हज़ारीबाग। हज़ारीबाग में एक, एकदम ब्रेकिंग न्यूज़ चल रहा है, अम्बा प्रसाद जी के घर में ED का रेड। दो दिनों से रेड चल रहा था। अम्बा प्रसाद जी जो रांची के आवास में थी, फिर हज़ारीबाग में भी रेड चल रहा था और कई जगह पर रेड चल रहा था। उस दौरान इन्होंने रात में लोग पत्रकार से रांची में भी बात की, लेकिन हज़ारीबाग आज पहुंची है। आज पहुंचने के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखा था, तो यहाँ के लोगों को पता चल पा रहा था कि क्या हो रहा है यहाँ पे। हम लोग बाहर खड़े थे, अंदर क्या हो रहा था पता नहीं। यही जानने के लिए हम लोग यहाँ पे आए हैं कि आखिर रांची में तो आप वहाँ पे थी, आपके साथ क्या हो रहा था जान रहे हैं, लेकिन अंदर क्या हो रहा था, ED की रेड में क्या निकला, और फिर आपका वो बयान कि BJP ने आपको चतरा सीट और लोकसभा के लिए हज़ारीबाग के लिए ऑफर किया था, इन सब बातों का जो चर्चा हज़ारीबाग में बना हुआ है, इन सब बातों में कितनी सच्चाई है और क्या-क्या हुआ कल दो दिन के अंदर में?
देखिए, सारा चीज़ आप लोगों के सामने तो हमने रख दिया है।
हम्म।
समय समय पे हमेशा आप लोगों के समक्ष आते रहे और अफवाहों के बाज़ार में भी मीडिया कई तरह की बातें कर रही है अलग अलग तरह से आ, उस पर भी मानसिक प्रताड़ना होता है क्योंकि मानसिक प्रताड़ना से तो दो दिन से पूरा परिवार क्योंकि खुद पे जब होता है तो उससे दिक्कत नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
जब वो आपकी बहन पे आ जाए जो आपकी छोटी बहन बाहर पढ़ाई कर रही है और उसके आ, मतलब पीजी में अगर चीज़ें इस तरह की होने लगे और उस मतलब वहाँ से तो उसको निकलने के लिए भी बोल दिया गया है कि आप यहाँ से निकल जाओ।
हम्म। अच्छा।
और काफ़ी रोते हुए वो कॉल की संपर्क करने का कोशिश की।
तो मतलब वहाँ भी पुलिस गई थी?
तो जी, हर जगह मेरी दादी है तो मतलब ये सब चीज़ों से तो हम लोग जूझ रहे ही हैं, लेकिन उसके बाद अगर आ, मीडिया में इस तरह का बयान आता है कि 200 एकड़ की मालकिन अम्बा प्रसाद तो ये बड़ा अजीब चीज़ है जो सूत्र के हवाले से, ये सूत्र कोई और नहीं होता है, ये सूत्र हमारे विरोधी हैं, जो सूत्र के हवाले जो चीज़ें आती है वो विरोधी उसको फ्रेम करते हैं बदनाम करने के लिए तरह तरह की चीज़ों को मोटिवेट करते हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। तो ये क्या मतलब नहीं है आपके पास इतना प्रॉपर्टी 200 एकड़ ऐसा?
देखिए, हम फुल फ्लेजेड पॉलिटिशियन हैं।
हम्म।
चौबीस घंटा मेरा क्षेत्र में काम रहता है, हम कोई बिजनेसमैन नहीं है, हम कोई व्यापारी नहीं है, हम पूरी तरह से समाज सेवी हैं और मेरा बस एक गाड़ी है जो विधानसभा से मुझे फिनेंस किया गया है और उसका इंस्टॉलमेंट मेरे सैलरी से कटता रहता है।
हम्म। हम्म। अच्छा। आपके नाम पे मतलब यही है?
बस। तो धरती में धरती में धरती में मेरा एक इंच भी और कुछ मिल जाए।
तो फिर तो मिला ही नहीं होगा कुछ ED को इतना जो रेड हुआ। अच्छा, मतलब कुछ है ही नहीं आपके नाम पे?
तो जी।
तब तो फिर इतना बड़ा क्यों मतलब षड्यंत्र हुआ या क्या हुआ ऐसा?
देखिए, ये तो राम भगवान बताएंगे।
हम्म। हम्म।
ये तो राम भगवान से जानने मतलब ये राम ही भगवान जानते हैं कि क्या होगा। लेकिन हम लोग क्योंकि संघर्ष के उपज हैं, हमेशा चुनौतियों का सामना करते आए हैं आज तक, आगे जो भी चुनौती आएगी उसका भी सामना करेंगे।
हम्म। तो जैसे लोग ब- बोल रहे थे कि आप बोल रहे हैं कि BJP लोकसभा का टिकट दे रहे तो आपने लड़ क्यों नहीं लिया, ये सवाल कर रहे थे। बहुत लोग सवाल कर रहे हैं, कमेंट भी कर रहे हैं कि आपको दो दो जगह से ऑफर मिला BJP से, तो लड़ क्यों नहीं लिया?
ठीक है, क्योंकि जितना आ, मतलब स्वतंत्र स्वतंत्र होके हम लोगों का लड़ाई लड़ पाते हैं, उतना स्वतंत्र होके हम हमें नहीं लगता कि हम उस ओर लड़ाई लड़ पाएँगे।
हम्म।
जो अडानी के ख़िलाफ़ और जो एनटीपीसी के ख़िलाफ़ जो विस्थापित का जो दर्द है उसको हम हमेशा विधानसभा में उठाते रहे हैं। उस पर भी हमको कई टोका टाकी बहुत कुछ हुआ है, बहुत जगह से हमको हिदायत मिला है, लेकिन हम कभी इन सब चीज़ों से इन्फ्लुएंस नहीं हुए, कभी इन सब चीज़ों से प्रभावित नहीं हुए।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमेशा मतलब जितना बेजोड़ जो हम आवाज़ विस्थापितों का देते हैं, मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा विस्थापितों का तो मामला हम ही उठाते हैं। और निश्चित रूप से हमारा जो उपज है वो विस्थापितों के संघर्ष का ही है। मेरा पूरा परिवार विस्थापित की लड़ाई लड़के और सारा चीज़, मेरी माँ तो काफ़ी आहत है, आ, उनको तो पॉलिटिक्स से घृणा हो गया है, वो तो सीधा कह रही है कि पॉलिटिक्स,
हम्म। बिल्कुल, दो दिन पहले बयान दिया उन्होंने कि अब मैं छोड़ना चाहती हूँ इन सब दूर, इन सबसे दूर जाना चाहती हाँ।
वो तो मेरे को बोल दी कि एकदम ये पॉलिटिक्स बहुत गंदा चीज़ हो गया है, अब यहाँ रहने से कोई मतलब कुछ नहीं कर पाओगे, मतलब कुछ करने ही नहीं देंगे कोई।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इनका बस यही कहना है कि जो स्तर जितना गिर गया राजनीति का, वहाँ पे मतलब जो शक्ति है वो मतलब बहुत मतलब एक माँ तो माँ होती है ना, अपने बच्चों को परेशान होते हुए कौन माँ चाहेगी देखते रहें, तो हम लोग को तो हमेशा ही परेशान देखती रहती है।
बिल्कुल। हम्म।
तो ये सब चीज़ें।
तो क्या क्या है, अब कैसे लड़ेंगे आगे की लड़ाई? क्या लोकसभा का टिकट आपको हजारीबाग से मिलेगा या उसके लिए तैयार हैं आप, या फिर आप वापस मतलब बैकफुट में जाना चाह रही हैं? ED की रेड के बाद थोड़ा डर गई हैं, सहम गई हैं, क्या हो रहा है?
देखिए, मेरे विधायक चुनाव के पहले भी इसी तरह की माहौल थी मेरे घर में, जहाँ मुझे बोला जाता था कि आप विधायक के चुनाव लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये चुनाव के पहले इस तरह का हमेशा हम लोग फेस किए हैं, इस तरह का माहौल हमेशा, हर विधानसभा से पहले इस तरह का माहौल फेस करें।
हम्म। हम्म।
और मैंने नहीं कल्पना किया था कि मेरे इस चुनाव के पहले भी इस तरह का माहौल मिलेगा, क्योंकि कोई मौका ही नहीं था मतलब मुझे घेरने का या करने का, क्योंकि मेरे ऊपर कोई केस नहीं है। जो केसेस थी वो एक्विटल हो गया है कोर्ट में, तो क्योंकि एमपी MLA कोर्ट में जल्दी जल्दी डेट आता है तो वो सारा केस एक्विटल हो गया है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो मुझे नहीं लगता कि मतलब कुछ वैसा, लेकिन अब देखिए जैसा मैंने बोला है कि अब भगवान राम ही जानेंगे सब।
बिल्कुल। तो मतलब कांग्रेस डिसाइड कर रही है आपको देना, ये कंफर्म हो रहा है? लिस्ट जारी नहीं कर रही है,
ये देखिए, अब मैं तो आधिकारिक रूप से उस बात को बोलने के लिए असमर्थ हूँ और ये मैं, मैं अपने क्षेत्र में व्यस्त हूँ।
अभी कोई ऐसा बयान नहीं आया है।
मैं अपने अभी तो जो चल रही है जो चीज़ें वो आपको पता है।
हम्म। तो जैसे कल उस दिन भी वीडियो फुटेज आया था, आप खिड़की से बाहर ऐसे हाथ वाथ दिखा के ऐसे इशारा भी कर रही थी, वो सब क्या था, क्या चल रहा था अंदर में?
और देखिए, जो मे, मेरे साथ जो चुनौती था वो तो एक चुनौती था, उसको हम स्वीकार करते हैं और वो तो झेले झेल, हम तो उतना कोई इशू नहीं है मेरे लिए, झेल लेंगे।
मतलब उस हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जो इतनी सारी जनता का जो प्यार मेरे साथ है, जो पूरे राज्य में इतना लोकप्रियता जो मेरे साथ है, तो जो लोग मुझे चाहते हैं, जो लोग मुझे इतना प्यार देते हैं, उन लोगों का जो चिंता बना हुआ था जब ईडी मेरे घर आई तो उनका चिंता दूर करने के लिए हमने एक मैसेज देने का काम किया।
हम्म। हम्म। अच्छा, कि सब कुछ नॉर्मल है, सब ठीक है।
और आप लोग का धन्यवाद देते हैं कि आप लोग के माध्यम से हम जनता तक पहुंच पाए उस समय भी जहाँ पे सब लोग चिंतित थे कि ये क्या हो गया, क्या हो रहा है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो आ, क्योंकि हमने किसी का कुछ गलत नहीं किया, इसलिए मेरा मन हमेशा शांत रहता है। मुझे विचलित होने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने ना किसी से एक रुपया लिया है, ना ही मेरा कोई हिसाब किताब है किसी के साथ, ना ही मैंने किसी से पैंचा लिया है, ना ही मैंने किसी से आ, मतलब किसी से अगर हम पाँच रुपया भी कभी लेते हैं तो अगले दिन उसको वापस लौटा देते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
मेरा मतलब वो हमेशा रहता है कि हम किसी से मेरा कोई हिसाब किताब नहीं।
बिल्कुल। तो फिर किस रेड जो हुआ तो क्या ले गई ईडी के पास, क्या मिला? कुछ हाथ लगा ऐसा? बहुत सारे रेड में हम लोग देखते हैं कि बहुत कुछ मिला, ईडी जब्त करके ले गई, क्या है इसमें?
देखिए क्या ले गई, ये सब ले गई है ये।
हाँ। अच्छा, ये डॉक्यूमेंट्स है आपके पास, ये जो ये डॉक्यूमेंट्स ले गई है आपके घर से वो, तो उसको अभी जांच करेगी ऐसा कुछ?
हम्म।
हम्म।
देखिए केंद्र एजेंसी यह जांच करेगी और हम लोग जांच में सहयोग करेंगे।
हम्म। हम्म। मतलब उसके लिए आप लोग रेडी हैं, लेकिन चुनाव के बारे में अभी माहौल तो चुनाव का ही है, तो उसके बारे में क्या है? अब तो मेंटल एक तरह से आप बता रहे हैं कि टॉर्चर भी हुआ है।
चुनाव लड़ेंगे, बिल्कुल लड़ेंगे चुनाव, और जो चाहे टिकट मुझे मिले या किसी को भी मिले, चुनाव पुरजोर तरीके से लड़ा जाएगा।
हम्म। चुनाव के लिए पूरी तरह से तैयार हैं अम्बा प्रसाद लोकसभा के लिए।
जी बिल्कुल, अभी तो लोकसभा ही है।
<laughs> हाँ, BJP से नहीं ना, कांग्रेस से ना, चतरा से नहीं जाएंगे ना?
<laughs>
अभी भी ऑफर है क्या चतरा का?
देखिए हम लोग कांग्रेस पार्टी के सच्चे सिपाही हैं और हम लोग इस विचारधारा से इसलिए जुड़ते हैं क्योंकि हम लोग को वो स्वतंत्रता दी जाती है कि हम लोग कहीं भी लड़ने भिड़ने के लिए हमें छूट है।
हाँ, हाँ। बिल्कुल।
आम लोगों का आवाज़ उठाने का हम लोगों का जो आ, हमारे लीडरशिप का यही आदेश रहता है कि आपको आम जनों के साथ, उनके इश्यूज़ के साथ, उनके संघर्ष में मतलब हर चीज़ को आप लोग को उठाना है।
बिल्कुल।
तो ये है कि आप पीड़ित, शोषित, वंचित, और यही मेरा भी अपना लक्ष्य है कि पीड़ित हम किसके लिए आए हैं, हम पूंजीपति के लिए तो आए नहीं हैं।
हम्म।
और ये हमारा कोई सिद्धांत नहीं है, हमारा जो सिद्धांत है, हमारा जो पहचान है, जो हम हैं वो ही हम रहे हैं।
हम्म।
हमको कुछ और ना ब, मतलब और बनेंगे तो हम फिर रहेंगे ही नहीं, मतलब फिर तो हमारा अस्तित्व ही नहीं है।
बिल्कुल, तो यही था आज हम लोग बात कर रहे थे अम्बा प्रसाद जी से, जो हो सकता है हज़ारीबाग में लोकसभा का चुनाव लड़ें क्योंकि BJP की तरफ नहीं जा रहे हैं, इनके कहने का यही मतलब है। और बहुत सारी चीज़ें हुई, दो दिन के अंदर ED का रेड हुआ, उसके बाद पहली बार घर आई तो बात करने का मौका मिला।